नवस्कार दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं उत्तर अमेरिका के पार्ट टू के बारे में इस वीडियो में बात करेंगे उत्तर अमेरिका के अंतरगत यूएसे में जब बात करेंगे तो देखेंगे यूएसे के पार्ट टू में हम बात करेंगे खनिच के छेतरों की बात करेंगे और यहां के प्रमुंक रेलवे की बात प्रमुंक घाटियां प्रमुंक धर्रे इन सब वीडियो को मैं ले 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 करेंगे यहां के प्रमुख और द्योगिक छेत्रों की बात करेंगे तो एक जो एरिया होता है आप सकते हैं उत्तर पस्चिम का एरिया है यह कह सकते हैं दच्छड पस्चिम का एरिया है या कहें तो आप सीधी से देखा सकते हैं पस्चिम का एरिया इस तरफ आप देखेंगे तो दच्छड पूर्व का एरिया है और आप देखेंगे यह वाला करेंगे उत्तर पस्चि में तो यह सिटाइल लिखा वास और यह सीटल है सीटल सिटल तो सीटल की बात करेंगे तो हम जब देखेंगे तो सीटल है और यह सलेव सीटल वासिंगें सलेम और एक यह प्रांटों के नाम मैंने बताया था कि आप उत्तर अमेरिका का यह कहें कि सिफ यूएसे का एक पॉलिटिकल मैप आप देख लीजेगा पॉलिटिकल मैप जो आप देखेंगे तो आपको चीज़ के अच्छे से सभझ में और आ जाएंगी यहां के प्रह मुंखर 1990 जॉट नाम अप याद आजा जाएंगी यहां के प्रान्थ के अबर्या आ य।ग्र समग्ज पर में आने प्रृद के आर्यफेशे के चैठरम ब कि यूज परमएंग्छ या कहें तो यहाँ पर काफी जदा फेमस है जो दुनिया की बड़ी-बड़ी कमपनिया जो कह सकते हैं कि जो IT छेतर की है वो सब इसी छेतर में इस देता है रेहां दो ऑरिजेन्ट हैंगे तो हम आएंगे इस हिस्से में इस हिस्से की बात करेंगे तो यह वाला हिस्सा जो अर्था जो मैक्सिकों की खाडि के आसपास की चेतर यहां पर काती जगें normal जगहें जिन में से एक हैं धिकन्यला रच्छा वकड़क के लिए सबकर jäता है आटलांटा इस्तिते जो आटमोवाइल के लिए जाना जाता है कोका कोला वगएरा कमपनी का मुख्छालई यहीं पर यह तो बात करेंगे तो हमें देखने को मिलेगा कि उतरी छेतर में उत्तर पुर्वी के छेतर में तो बोस्तन फिलादेल्फ या बाल्टी मोर बोस्तन इसको याद रखेगा नियुयार्क को मैनहेटन दूइफ है उस पर इस्तिति नियुयार्क है वह एक हड़सन नदी है हड़सन नदी जो है वो क्या करती है नियुयार्क और न्यूजर्शी को अलग भी करती उसको भी आप याद रख सकते हैं बाकी बात करेंगे यह जो एरीया ग्रेट-लेक्स का इसमें देखेंगे तो इतनी झीले के वीडियोे लेकर आओंगा इन सब जीलों के बारे में बिश्टतरूप से चर्चा करेंगे इन जीलों के बीच में बहुत सारी नहरे इस्तित हैं जीलों के बीच में कुछ जीले इस्तिते हैं उनकी चर्चा करेंगे इसके आस पास के प्रमुक सेरों की चर्चा करेंगे और यह और देखेंगे तुछ से मैं हलका साब को बता दूं जैसे यह य combined बात करेंगे मिशिघन के किनारे मिलौक और सिकागो और किरेंगे इसी के प्रमुक है तो परन देखेंगे अब थीकली मैं कि युए महुंत लैरी सिकागो मांझ प्रसंज सटा Gentlemen मांस प्रसंस्क्रड मतलब मीट प्रोसेसिंग यहां होती डेट्टाइट आटों वाइल टोलेडो आटों वाइल क्लीवलेंड इसपात उद्योग बफेलो रसायन उद्योग के लिए जाना जाता है इसमें और जो हम देखेंगे तो खनीच छेत्रों की बात करेंगे हाला कि अम प्रवस संखला देख रही है कोईला के लिए जाना जाता है यह अलबामा प्रांथ से लेकर के काफी दूर तक यहां तक दच्विम में अलबामा तक है याद रखेगा अप्लेसिंग प्रॉट कोईला कंसास ओकलाहूमा पेट्टोलियम कार्टेज नवाड़ा स्वड़ यही नोब कभी कदर प्रस्णा आजाते है विसमेलत करने के लिए ग्र्लेसिंग घाटी प्ली इखिए इस पर आया हूँआ फ्म्हीं में की देखा रहें की प्लीजिट घाटी और बात करेंगे रभीड्ट घाटी यह सु मिटी घाटी सैंसिंग मुद के लिए जाने जाती है किस भूमत शागरी जलवयू पाई आती है। और भूमत शाग शागरी जलवयू की विषयस्ता यहीं है कि यहाँ पर सीत-रितू में बारिस होती है किुछ में बारिस नहीं होती है। णक Panthndah जो यहांBlack में बारिस की वजे तो उतर भारत के मैं बात कर रहा हूं तो यहां पर देखें तो लसीले-फल्फुब होते जैसे इस साल की बात करेंगे तो सीत्रितु में बारिस ना होने की वज़े से आपो निम्बू के भाव अगर आप देख रहे हैं किस तरीके से चढ़ गये थे क्योंकि सीत्रितु में ब पहले जैसे ही बिकते हैं तो वह होगी बाते हैं सेंजुवान रैबिट यसो मिटी अब बात करेंगे यहां के प्रमुख दर्रों की बात करेंगे एक हिल्स बोरो दर्रा गोसन दर्रा इनास दर्रा बुचनान दर्रा इसमें से आपको हिल्स बोरो याद रखना है और इनास दर सेक्षिय डच्छू टांस माध्वीपी रियल मार्ग जो नियू और्लेंस सेले करके सेंट फ्रांसर्सको तक जाता भ जा रहा इस़ीет सेंटरल ऊस्पक रियल मार्ग जो जा रहा इस पर इनास अधर्रा इसी पर तो उसको भी याद रखेगा इनास धर्राय कुछ है इतना दिमाग पर रहेगा कि इनाज दर्दा नाम की कोई जगे यूएसे में हाला कि हिल्स बोरो इंपोर्टन्ट है इससे प्रस्ट नो हो सकता कभी पूछी लिया जाए तो हिल्स बोरो आप याद रखेगा गोसन उत्रह इंपोर्टन्ट नहीं है लेकिन आप इस बोरो याद करेंगे ग्रेट लेक्स चेत्रों के बारे में देखेंगे कि आखिर ग्रेट लेक्स चेत्र और दुगिक चेत्र के आसपास कौन-कौन से जीले हैं कौन-कौन से सहर हैं कौन-कौन से नहर हैं कौन-कौन से नदिया हैं नियागरा जलपात की बात करेंगे जो औरी और उन्ट